हेलो फ्रेंड्स, पूरी खजाना में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे kairi ka pani, जिसके लिए हमने लिए तीन से चार कैरियाँ। इन्हें मैंने अच्छे से धो लिया है। दो ग्लास पानी लिया है मैंने, एक बाउल शक्कर, पूदिना, नमक और सेका हुआ जीरा। सबसे पहले हमें कैरियों को उबालना है। उसके लिए हमने ये पानी गर्म कर लिया। अब हम इसमें डालेंगे ये तो तीन से चार कैरियाँ ली है हमने। मैंने यहाँ पे टोप में उबाला है, आप चाहे तो इसे कुकर में भी उबाल सकते हैं। अब इसे ढक देते हैं। ये देखिए कैरियाँ उबल रही है। अब हम इसे चेक कर लेते हैं। ये देखिए हमारी कैरियाँ उबल चुकी है। अब गैस को हम बंद कर देते हैं और इन्हें बाउल में निकाल लेते हैं। हमने इन्हें ठंडा होने के लिए बाउल में निकाल लिया है। इस तरह से मैंने सारी कैरियाँ निकाल ली। अब हमें इसे ठंडा होने देना है। अब हम इसमें डालेंगे thanda pani. ये हमने thanda pani डाल लिया। अब हम इसे छील लेंगे। इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, हमें छीलना है इसे। अब हमें इसे हाथ से मैश करना है। हमें डायरेक्ट मिक्सर में नहीं पीसना है क्योंकि ये गुठलियाँ पीसी नहीं जाती, इसलिए पहले हमें इसे हाथ से मैश करके इन गुठलियों को निकालना है। अब हम इसे टोप में डाल लेते हैं। अब इसमें हम डालेंगे एक बाउल शक्कर। मैंने यहाँ एक बाउल शक्कर लिया है, आप चाहे तो कम भी डाल सकते हैं। जो कम मीठा खाते हैं वो कम शक्कर डालिए। अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। मैंने यहाँ ग्राइंडर से ग्राइंड किया है, आप चाहे तो आप मिक्सर में भी ग्राइंड कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे ग्राइंड कर लिया है। ये हमारा kairi ka pani रेडी हो रहा है। अब हम इसमें मसाले डाल देते हैं। ये मैंने डाला इसमें पूदिना, सेका हुआ जीरा। फ्रेंड्स इसमें कोई मेजरमेंट नहीं है, ये आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हो। नमक, हमने इसमें नमक डाल दिया है। और अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। ये हमने इन्हें मिक्स कर लिया है। मैंने इसे छाना नहीं है, आप चाहे तो छान सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें ये जो पल्प आता है ये काफ़ी अच्छा लगता है पीने में, इसलिए मैंने इसे छाना नहीं है। पर अगर किसी को पसंद ना है तो आप छान कर भी पी सकते हो।
ये देखिए, ये रेडी हो गया हमारा kairi ka pani. अब हम इसे सर्व कर देते हैं। फ्रेंड्स, गर्मियों में ये काफ़ी अच्छा रहता है सेहत के लिए। और अगर आपको गर्म हवा, जिसे हम लू कहते हैं, वो लग गई है तो आप इसे तीन दिन लगातार खाली पेट पीने से आपके एकदम सेहत में सुधार आएगा। ये हमारा kairi ka pani रेडी हो चुका है। फ्रेंड्स, ये गर्मियों में बहुत बहुत अच्छा रहता है, इसे आप डेली पीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और बनाइए घर पर, पिए और फिर बाद में हमें कमेंट करिए, हमें बताइए कैसा लगा। फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.